नमस्कार साथियों, 2023 का वर्ष आज बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है और प्रारम में ही अर्थ जगत के जिनकी आवाज को माननेता होती है वैसी अवाज चारों तरप से सकारात्मक संदेश लेकर के आ रही है आशा की किरन लेकर आ रही है उमन्य का आगाज लेकर के आ रही है आज एक महत्वकु आउसर है भारत के वर्तमान राश्पती जी की है आज पहली ही सयुक्त सदन को मुसंबोदित करने जा रही है राश्पती जी का भाशन भारत के समिधान का गवरव है भारत की संसदिय प्रणाली का गवरव है और विशेश्त रुप से आज नारी सम्मान का भी अवसर है और दूर सुदूर जंगलों में जीवन बसर करने वाले हमारे देश के महान आदिवासी परंपरा के सम्मान का भी अवसर है न सिर्फ संसदों को लेकिन आज पूरे देश के लिए गवरों का प्वल है कि भारत के वरतमान राश्पती जी का आज पहला उद्वोधन हो रहा है और हमारे संसदिये कार्य में गच्छे साथ दसक से जो परंपराय विच्छित हुई है उन परंपराओं में देखा गया है कि अगर कोई भी नया साउसद जो पहली बार सदन में बोलने के लिए खड़ा होता है तो किसी भी दलका ज्योन हो जो पहली बार बोलता है तो पूरा सदन उनको सम्मानित करता है उनका आत्मविश्वाद बढ़े उस प्रकार से एक सानुकुल बातावन तयार करता है एक उद्वय उजवल और उत्तम परंपरा है आज राष्पती जी का उद्वोधन भी पहला उद्वोधन सभी सांसदों की तरफ से उमंग उत्सा और उर्जा से भरा हुआ आज का ये पल हो ये हम सब का दाईत्व है बुजविश्वास हम सभी सांसद इस कसोच्तिक पर खरे उत्रेंगे हमारी देश की वित्तमंत्री भी महला है वेकल और एक बजेट लेकर के देश के सामने आ रही है आज के वैश्विक परिस्तिति में भारत के बजेट के तरफ न सिर्फ भारत का लेकिन पुरे विश्व का ध्यान है डावाडोल विश्व की आर्थिक परिस्तिति में भारत का बजेट भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांचाओं को तो करने का प्रयास करेगा ही लेकिन विश्व जो आशा की किनन देख रहा है उसे वो और अधिक प्रकाश्मान नजर आएं मुझे पूरा भरोसा है निर्मला जी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए बरपूर प्यास करेगा भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्व में अंडिये सरकार उसका एक ही मकसद रहा है एक ही मोटो रहा है एक ही लक्ष रहा है और हमारी कार्य संस्क्रेटी के केंदर बिंदु में भी एक ही विचार रहा है इंडिया फर्स, सिटीजन फर्स, सबसे पहले देश, सबसे पहले देश वासी उसी भावनाओं को आगे बढ़ारते हुए इस बजेट सत्र में भी तक्रार भी रहेगी लेकिन तक्रीर भी तो होनी चाहिए और मुझे विश्वास है कि हमारे विपक्ष्चे सभी साथी बड़ी तैयारी के साथ बहुत बारिकी से अध्यान करके सदन में अपनी बात रखेंगे सदन देश के निती निधारन में बहुत अच्छी तरह से चर्चा करके अम्रित निखालेगा जो देश को काम आएगा मैं फिर एक बार आप सब पर स्वागत करता हूँ बात बात रखेंगे निए ताव